उद्योग मंत्री हर्षवर्धन चोहान नी एक पार फिर अवैद खरनन को हिमाचल नी भारी तबाही की बड़ी वज़ा मानने से इंकार कर दिया उन्होंने कहा कि मानसून में 30% बारिश की और प्रत्याशित वृधी और नदी नालों पर तेजी से उभर्ती बस्तियां इसकी एक बड़ी वज़ा है भारी परसाथ की वज़े से ड्याम से छोड़े गए पानी को खुलू जिले में स्थानी लोगों ने एक वज़ा बताया यानि अपनी हे सरकार में लोक निर्माण मंत्री विक्रमादित्य के अवैद खनन के उठाएके सवालों को उन्होंने एक बार फिर नका रहा है या अवैद खनन को वचा बताने के अपने बयान पर अड़िक खड़े दिखाए दे रही है हम तो यह बात को पहले से कह रहे हैं क्योंकि हमको जो लीगल हर्डल्स हैं कॉम्प्लिकेशन हैं जो कानून है विशेच करेंग फॉरस्ट कंजर्विशन एक्ट है वो सबसे बड़ा वादा है हम सरकाहिमाचल परदेश में जो फॉरस्ट कंजर्विशन एक्ट है और जो फॉरस्ट के लोग कहते हैं कि और गॉर्मेंट वेस्ट लेंड इस फॉरस्ट लेंड चाहे वो खाले नाले वह कहीं भी हमाम उठा नहीं सकते अभी शैंज के जो शैंज क्षित्र है आज मैं किसी अख़वार में पढ़ रहा था शैंज क्षित्र के लोगों ने का कि जो एन एच पी सी निखने पानी छोड़ा उससे जो है वो उनके शैंज पानी आने के विसे मार पड़े इनको लुक्सान हुआ है तो अलग-अलग श जो है अथरी जुलाई महीने में और कोई 300 परसेंट जो बारी से जादा हुई है उद्योग मंत्री हर्श्वर्धन चोहान ने इस बात से भी इंकार कर दिया कि नद्यों के पास बने रहाइशी और वेर्साइक बस्तियों पर तुरंत सरकार कोई चाबुक चलाने की तैयारी में है उनने कहा कि क्याबिनीट में तमाम मस्क्रों पर चर्चा करके पैसा लिया जाएगा जो ग्रिवर कि दरियां नाले खाले हैं के किनारे लोगों बना लिये है उन्हों ने रुकावट पैदा की है अब आप देखिए कि बहुत सारी नदियों को जिसके किनारों को छेड़-चाड़ नहीं की गई है जिसके नजदीक लोगों ने घर नी बनाया है वह नकसान नही और जिन नदियों में विशेश करके जैसे ब्यास है ब्यास नदी के किनारे जो कुल्लू मनाली और मंदी के स्ट्रेच में उसको छेड़ा गया है लोग जो है वो नदी के जो अंदर गुसने की कोशिष किये जब नदियों में कभी ना कभी 10-15 साल बाद जो है वो भार आएग तो वो तो निश्यत रूप नुकसान होगा अभी मुख्यमंदरी जिने कहा है कि हम हिमाचर प्रदेश में जो नदियां है उसके हंडेड मीटर में जो है वो कंस्ट्रक्शन को बैन करने जा रहे हैं तो अब निश्यत रूप से कैपनेट जो है इसमें भी आने वाले समय में फ उन्होंने कहा कि अभी IIT रूड़की और मंदी समेथ एक्सपर्ट कमेटी ने दौरा करके अपनी रिपोर्ट सौंपनी है इसी के साथ सरकार तमाम मुद्दों पर विचार कर क्याबिनीट में अगली योजना तैयार करेगी माने घटकरी जी हमायचर परदेश ku jaheen āण वब कर दो शित्र क presidents Miditar Kabukar Jo कि उन्होंने अपनी आंगों से जो इस्कुद देखा है कि जटना उने एकसप्क्ट किया था उससे कहीं अधिक नुकसान जो है मंडी और मन्नी है कुलू है मनली है और व सारे हaldhem हुआ है और उन्हें आश्वाशन भी दिया है कि हम दिल खोल करके हिमाचिल प्रदेश की मदद करेंगे और उन्हें चार सो क्रोड रुपए देने के लिए गोशना की है हम धन्यवाद करते हैं गटकरी जी का कि इस संकट की घड़ी में जो है कौमेट अफ इंडिया ने और गटकरी ज है और उन्हें कुछ सुझाओ भी जो है वो दिये है जैसे कि गटकरी जी कि मैंने कल प्रेस कांफिरेंस है वो सुनी है और उन्हें माना है कि जो रिवर नदियाओं के किनारे जो शेहरों को गाओं को सरकों को और स्कीम्स को जो नुकसान हुआ है वो रिवर बैड में जो है नदियों में जो ओर डेपोजिशन है, कि नदियों में जो रेत है, बजरी है, पत्थर है, उसका बहुत बड़ी मातरा में इकठा होना जो है, वो भी एक कारण है और उन्होंने सजेस्ट किया है कि IIT मंडी और IIT रूड़की की टीम और हमारे जो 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 जोलिजिकल विवहाग की टीम है, वो उसको सर्वे करके और उसको किस तरह से निकाल करके निकाला जाए बतादें कि प्रदेश में भारी बारिज से हुए नुकसान को लेकर केंद्रे मंतरी नितन गड़करी हिमाचुल के कुल्नुज जिले के दोरे पर पहुँचे थी जाए उन्होंने नुकसान का जैजा लिया और केंद्र सरकाल की ओर से आर्थिक मदद देने की बात कहे सुरे समा चाल की येश उमला से ब्यूरोचिफ अरुन अन्होंने लिपोट